यह उंदाई का एसेन गड़ी है जिसमें हमने हमारा थर्मल एक्टिवेटर डिवाइस यहां पे भिड़ाया है यह जो थर्मल एक्टिवेटर डिवाइस है उसके लिए जो गरम पनी का रिक्वार्मेंट है जो गरम पनी इसमें फ्लो होना चाहिए वो गरम पनी जो है हमने लि कि यह जो एसी को पाइप जा रहा था एसी हीटर को जो गरम पाइप है उसको बीच में हमने कट किया है एक साइड से यह जो पाइप है यहां से एक साइड को हमने यह पाइप वापस एडिशनल जोड दिया है डिश्टर डालके और यहां से गरम पाइप इस तरह से थर्मल एक series में बिठा है गरम पनी इससे flow होके जाएगा ये thermal activator device बिठाते वक्त हमने ये जो device बिठा है उसको कही भी body earthing नहीं होना चाहिए क्योंकि ये उपर का metal part है तो ये metal part body के साथ अर्थ नहीं होना चाहिए इसलिए इसको तीन rubber के spacer डाले है ताकि ये body के साथ connect नहीं हो जाए अभी जब ये device गरम हो जाएगा तो उससे thermal activated electrons जो निकलेंगे ये blue pipe से निकलते हैं और ये blue pipe से हमने यहाँ पर inject किये हैं ये जो जगा है filter और यहां से जो manifold है यहां पर जाने वाला हवा है उसके साथ हमने ये mixer के दिये प्रुवर टैंड़ मेटन बानाध Komm doe कर मैanहिंर बालने कि ड़ प territ फीसनों प्रस पैंड़ करिक नहींड़ कर दो लिक कर दो तो क सकतू कर दो टें म麼 जाझिल नहींग कर द दो से में तो कर दो ब legitimately"! डिन के अजलन रहा हसा है कि त है 10 बहा हम 10 बहा है